हेलो फ्रेंड आज हम इस एपिसोड में इंटरमिजेट ड्राइंग एक्जाम का प्लेंड जोमेटर का क्वेशन नंबर 9 स्वाल करने वाले हैं आज का यह क्वेशन इंगलिश और हिंदी लैंगविज में एक्स्प्लेंड होगा आपको ड्राइंग एक्जाम गाइड इस चैनल को सब्सक्राइब करना है पास वाले बेल आइकोन को अल क्लिक करना है वीडियो समझ में आया और अच्छा लगा तो लाइक और शेयर भी करना है प्लेन जोमेट्रिक का क्वेशन सवाल करने के लिए आपके पास राउंडर इसे कमपास भी बोलते हैं स्केल और पेंसिल इन जोमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट के आउशकता है आज हम इंगलिश हिंदिय और माराटी लैंगविज में क्वेशन पढ़ेंगे आपको स्क्रीन पर क्वेशन दिखाए दे रहा है उसका आच्छी तरह से अब्जर्वीशन करना है और उसे समझ लेना है इंगलिश क्वेशन सेक्शन फिफ्ट कंस्ट्रक्शन आप कोट्रिलाइटल्स एक्जम्पल तू कंस्ट्रक्ट रोंबस इस तू डाइगनल्स बिंग गिवन सेंटीमेटर और 7.3 सेंटीमेटर लंबाई वाले विकरन का समझ तुर्भुज बनाईए मराटी प्रशन 9 सेंटीमेटर वह 7.3 सेंटीमेटर लाम बीचे करन असनारा समभुज चवकुन काड़ा इस प्रकार से क्वेशन इंबर 9 को हमने इंगलिश हिंदी और मराटी लेंग 9 सेंटीमेटर का क्योंकि क्वेश्चन में दिया गया है 9 सेंटीमेटर का इसी लाइन हमें यहां पर निकालना है इसे नाम देना है ए सी यहां पर लिखना है 9 सेंटीमेटर उसके बाद एसी के हमें दो इक्वल पार्ड बनाने हैं यह पर कमपास का स्टील वाला पॉइंट रखकर एप्रॉक्जिमेटली यह एसी के हाप वाला डिस्टंस हाप से थोड़ा हमें क्या करना है ज्यादा लेना है हाप से थोड़ा ज्यादा के डिस्टनस हमें ए अप्रॉक्जिमेटली लेना एसी लाइन की नीचे वाले भाग में हमें का coverage बनाना है और उसी तरह का का उपर वाले बाग है दिस्टंस यही रखकर हमें स्ट करओक्तिısı प्रकर यार्द पहले वाले आर्क पर बढ़ाने हैं दोनों आर्क एक दूसरे को जहां पर क्रॉस हुए हैं वहां पर हमें पॉइंट लेना है इन दोनों पॉइंट को हमें लाइन से जोड़ना है इस प्रकार से एसी लाइन पर वच्चों हमने एक क्या निकाला है इसका लंब दुबाजक इस से पर्पेंडिकुलर भी बोलते हैं इस तरफ पर्पेंडिकुलर निकालने के बाद इस पर्पेंडिकुलर ने इसी लाइन को यहां पर क्रॉस किया है यहां पर पॉइंट लेना है ओ अब हमें कमपास में जो दूसरा वाला जो लाइन है इसका हमें डिस्टंस दिया गया है 7.3 cm वो distance compass में लेना है 7 और ये 3.3 mm और इस distance का हमें यहाँ पर एक लाइन निकालना है compass का steel वाला point वो इस point पर रखना है और यहाँ पर हमें एक arc बना इस compass में हमने जो radius लिया है distance लिया है कितना लिया है तो 7.3 cm लिया है यहाँ पर इस arc ने इस perpendicular को यहाँ पर प्रॉस किया है इसे नाम देना है इस point को नाम देना है यम अब हमें ओ यम इस line को दुभागना है याने कि इसके दो पार्ट equal part बढ़ाना है ओ यम लाइन के approximately यह distance हो गया हाफ हाफ से थोड़ा हमें क्या करना है ज्यादा लेकर left side को एक arc बढ़ाना है और right side को एक arc बढ़ाना है distance को change नहीं करना है और यही distance से हमें इस arc पर और arc बढ़ाने है तो यहाँ पर दोनों arc ने cross किया है यहाँ cross हुआ है वहाँ हमें point लेना है यहाँ पर एक point हमें मिला है इन दोनों point को line से जोड़ना है इस प्रकार से इस line ने इस O.M. line को यहाँ पर cross किया है यहाँ पर नाम देना है इस point को नाम देना है D अब हमें rounder compass की मदद लेना है वो point पर compass रखना है compass का steel वाला point rounder का steel वाला point वो point पर रखकर D point इतना हमें compass में distance लेकर AC line के नीचे जो perpendicular आया है उस पर हमें arc बनाना है इस arc ने इस perpendicular को यहाँ पर cross किया है यहाँ पर point मिला है उसे नाम देना है B अब हमें point को जोड़ना है AB point को जोड़ना है उसके बाद BC point को जोड़ना है उसके बाद CD point को जोड़ना है और ED को दो इस question में हमें तो अलग distance के विकर्न दिये गए थे कर्न दिये गए और उसकी मदद से हमने समझ अतुर भुझ बनाया है बच्चो आज का यह question आपको समझ में आया हो तो comment करके हमें बताना है आपके कोई question हो आपको कोई problem हो तो लाइक करना है शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है बिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ थैंक यू प्रॉब जाइक बिलेंगे प्रॉब टूब झाल लाइक माणें टिलेंगे इज थैंक अप।